क्या हाल है दोस्तों, welcome to the channel. इस video में हम लोग बात करेंगे Market और Limit Orders के बारे में। हम लोग ये जानेंगे कि ये होते क्या है, इनमें डिफरेंस क्या है। तो जब भी आप लोग Stock Market में बाई या फिर सेल करना चाहते हैं तो आप दो अप्रोच को यूज़ कर सकते हैं। पहला अप्रोच ये है कि जब आप Stock Market में जो भी इंस्ट्रूमेंट को बाई या फिर सेल करते वक्त आप लोग ये कह सकते हैं कि मुझे इस इंस्ट्रूमेंट को अभी बाई या फिर सेल या फिर जो भी ट्रांजैक्शन है वो करना है, Market में जो भी बेस्ट प्राइस अवेलेबल है उसको यूज़ करके। तो इस अप्रोच में हम लोग Market Orders का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप लोग एक बाई Market ऑर्डर प्लेस करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप लोग ये कह रहे हैं कि आपको इसी वक्त Stock Market से जो भी इंस्ट्रूमेंट है उसको जो भी बेस्ट प्राइस अवेलेबल है Stock Market में उस प्राइस में बाई करना है। जब आप लोग एक market sell ऑर्डर एंटर करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप उस इंस्ट्रूमेंट को Stock Market में अभी जो भी बेस्ट प्राइस अवेलेबल है उस प्राइस में बेचना चाहते हैं। यहाँ पे जैसे ही आप लोग ऑर्डर एंटर करोगे आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, आपका जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो जाएगा। दूसरा अप्रोच ये है कि Stock Market में इंस्ट्रूमेंट को बाई या फिर सेल जो भी ट्रांजैक्शन है वो करते वक्त आप लोग ऐसे कर सकते हैं कि अगर उस इंस्ट्रूमेंट का प्राइस कुछ स्पेसिफिक प्राइस पे आता है तब भी मुझे बाई या सेल जो भी ट्रांजैक्शन है वो करना है। इस अप्रोच में हम लोग Limit order का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आप लोग एक limit buy ऑर्डर एंटर करते हैं तो इसका मतलब ये है कि उस इंस्ट्रूमेंट को आपका जो भी स्पेसिफाइड प्राइस है उस प्राइस या फिर उससे भी थोड़े अच्छे प्राइस में अगर आपको कोई बेचने के लिए तैयार है तभी आप लोग खरीदोगे। जब आप लोग एक सेल Limit order एंटर करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप उस इंस्ट्रूमेंट को आपका जो भी प्राइस है उस प्राइस या फिर उससे अच्छे प्राइस में बेचना चाहते हैं। अगर कोई Stock Market में आपका जो प्राइस है या फिर उससे भी अच्छा प्राइस आपके लिए उस प्राइस में खरीदने के लिए रेडी है तभी आप लोग बेचना चाहते हैं। अगर आपको ये कंफ्यूज कर रहा है तो जब हम लोग इसका एग्जाम्पल देखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे मैंने एक इमेज लगाया है, ये bank Nifty future May month का Market डेप्थ है। तो ये इंस्ट्रूमेंट है, ये लेटेस्ट प्राइस है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में जो आप लोग देख रहे हैं इसे हम लोग बिड कहते हैं, ये limit buy orders है। और राइट हैंड साइड में जो आप लोग देख रहे हैं इसे हम लोग आस्क या फिर ऑफर कहते हैं, ये limit sell orders है। तो यहाँ पे जो ट्रेडर इस ऑर्डर को एंटर किया है वो ये कह रहा है कि मुझे बैंक निफ्टी फ्यूचर मई कॉन्ट्रैक्ट को बाई करना है और ये जो प्राइस है ये मेरा हाईएस्ट प्राइस जो मैं पे करने के लिए तैयार हूँ।
अगर कोई मुझे Stock Market में ये प्राइस या फिर इससे कम प्राइस में बेचने के लिए तैयार है तो ही मैं खरीदूंगा। उसी तरह इस ऑर्डर को आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे दो ऑर्डर है 45 क्वांटिटी के। यहाँ पे जो ट्रेडर्स ने इन ऑर्डर्स को लगाया है वो ये कह रहे हैं कि हमें बैंक निफ्टी फ्यूचर में कॉन्ट्रैक्ट को बेचना है और हम इससे कम प्राइस में नहीं बेचेंगे। अगर कोई Stock Market में ये प्राइस या फिर इससे ज़्यादा प्राइस में अगर कोई खरीदने के लिए तैयार है तब ही हम लोग बेचेंगे। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे, अगर हर ट्रेडर सिर्फ Limit order ही यूज़ करता है तो क्या होता है, Market में ट्रांजैक्शन या फिर ट्रेडिंग नहीं होता है, क्योंकि सबका प्राइस लेवल है। अगर उस प्राइस में कोई ट्रेड करने के लिए तैयार है तब ही ट्रांजैक्शन या फिर ट्रेडिंग होगा, क्योंकि सब Limit order लगा के बैठे हैं तो Market में ट्रेडिंग नहीं होगा। तो इस सिचुएशन में अगर एक market buy ऑर्डर आता है 45 क्वांटिटी के लिए तो क्या होता है, तो यहाँ पे इस market buy ऑर्डर के ज़रिए ट्रेडर ये कह रहा है कि मुझे अभी Stock Market में इस इंस्ट्रूमेंट के 45 क्वांटिटी को जो भी बेस्ट प्राइस अवेलेबल है उसमें बाई करना है। तो यहाँ पे बेस्ट प्राइस जो अवेलेबल है वो है ये, और इतने क्वांटिटी अवेलेबल है। यहाँ पे जितने क्वांटिटी चाहिए उतना क्वांटिटी अवेलेबल है, तो ये ट्रांजैक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। जो ट्रेडर market buy ऑर्डर यहाँ पे एंटर किया था उसको आ, ये इंस्ट्रूमेंट मिल जाएगा और यहाँ पे ट्रांजैक्शन हो जाएगा। अभी यहाँ पे जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस है वो ये वैल्यू अभी बनेगा। अगर इस सिचुएशन में कोई market sell ऑर्डर एंटर करता है और यहाँ पे 45 क्वांटिटी के लिए market sell ऑर्डर आता है तो क्या होता है, इस market sell ऑर्डर के ज़रिए ट्रेडर ये कह रहा है कि मुझे Market में अभी बैंक निफ्टी फ्यूचर में कॉन्ट्रैक्ट ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसके 45 क्वांटिटीज़ को सेल करना है, जो भी बेस्ट प्राइस अवेलेबल है उसमें। तो Market में जो बेस्ट प्राइस अवेलेबल है वो है ये, और यहाँ पे सिर्फ 15 क्वांटिटी अवेलेबल है। जो market sell ऑर्डर जिसने एंटर किया है उसके 15 क्वांटिटीज़ इस ट्रेडर को जाएगा। उसके बाद बेस्ट प्राइस ये जो ट्रेडर है इसको मिलेगा, उसके बाद इस ट्रेडर को बाकी के क्वांटिटीज़ मिलेंगे। टोटल 45 क्वांटिटीज़ यहाँ पे ट्रेड हो जाएंगे। तो अभी ये जो है ये लास्ट ट्रेडेड प्राइस बनेगा यहाँ पे, और इस सेल ऑर्डर जिसने एंटर किया है उसका यहाँ पे ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा।
तो जैसे हमने देखा यहाँ पे, जब कोई ट्रेडर मार्केट ऑर्डर यूज़ करता है तो उसका जो ऑर्डर है उसको तुरंत कंप्लीट किया जाता है अगर उस इंस्ट्रूमेंट में मार्केट में ट्रेडिंग हो रहा है। ये एडवांटेज है। डिसएडवांटेज ये है कि अगर यहाँ पे बाई मार्केट ऑर्डर को यूज़ करके बाई किया जा रहा है तो ट्रेडर को मार्केट में जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस है उससे ज़्यादा प्राइस यहाँ पे देना पड़ता है। और अगर ट्रेडर मार्केट सेल ऑर्डर को यूज़ करके बेच रहा है तो मार्केट में जो लास्ट ट्रेडेड प्राइस है उससे कम प्राइस में उसको बेचना पड़ेगा। मार्केट ऑर्डर्स हमेशा यहाँ पे ट्रेडर का जो सेंटिमेंट है उसको बताता है कि ट्रेडर्स कितने एग्रेसिवली कुछ इंस्ट्रूमेंट को बाई या सेल करने में इंटरेस्टेड है। तो ये हमें ज़्यादातर प्राइस ऊपर जाने का या नीचे जाने का इंडिकेशन देता है। अगर हम लोग लिमिट ऑर्डर्स की बात करें तो जब एक ट्रेडर लिमिट ऑर्डर एंटर करता है तो एडवांटेज ये है कि उसको जो भी प्राइस उसके मन में था वो प्राइस उसको मिलेगा। अगर लिमिट बाई ऑर्डर एंटर किया है तो उसका जो प्राइस है उस प्राइस में बाइंग हो जाएगा, और सेल ऑर्डर एंटर किया है तो उसका जो प्राइस मन में था उस प्राइस में उसका सेल हो जाएगा। पर डिसएडवांटेज ये है कि जो लिमिट ऑर्डर ट्रेडर ने एंटर किया है वो कंप्लीट हो सकता है, वो एग्जीक्यूट हो सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है। क्योंकि अगर आप लोग इस एग्जाम्पल को देखोगे, ये जो इस लिमिट ऑर्डर को देखोगे तो यहाँ यहाँ पे ट्रेडर कह रहा है कि अगर इस इंस्ट्रूमेंट को कोई इस प्राइस में बेचने के लिए तैयार है तो मैं खरीदूंगा। अगर यहाँ पे कोई इस प्राइस में बेचने के लिए तैयार ही नहीं है तो ये जो लिमिट ऑर्डर जो ट्रेडर ने लगा के रखा है उसका ऑर्डर कंप्लीट नहीं होगा, उसको ये इंस्ट्रूमेंट नहीं मिलेगा। और एक और बात यह है कि जब ट्रेडर एक मार्केट ऑर्डर एंटर करता है तो उसका ऑर्डर उसी समय एग्जीक्यूट हो जाता है अगर उस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेडिंग हो रहा है। तो इसका मतलब है कि एक बार मार्केट ऑर्डर एंटर करने के बाद उसको हम लोग मॉडिफाई नहीं कर सकते। पर अगर एक ट्रेडर लिमिट ऑर्डर यूज़ कर रहा है और उसका ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है तो वो उस ऑर्डर को मॉडिफाई कर सकता है या फिर उसको कैंसिल भी कर सकता है। ये एक और एडवांटेज है लिमिट ऑर्डर का। तो ये हुआ दोस्तों इस वीडियो के लिए मार्केट और लिमिट ऑर्डर्स के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, अच्छा नहीं लगा तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हैं। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो पे मिलता हूँ।